हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए NCERT CLASS-12 DRAWING subject के 20 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनकी चांसेज है बोर्ड एग्जाम में आने की। तो दोस्तों चैप्टर नंबर फर्स्ट के अपन आज डिस्कस करते हैं 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शनल क्वेश्चन। तो दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर एक है, चित्रकार निहाल चंद किस चित्र शैली से संबंधित था? ऑप्शन ए किशनगढ़ चित्रशैली, मेवाड़ चित्रशैली, बूंदी चित्रशैली या फिर कोटा चित्रशैली। तो दोस्तों इसका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर ए, किशनगढ़ चित्रशैली से संबंधित था निहाल चंद। चलते हैं दोस्तों दो क्वेश्चन संख्या दो की ओर। क्वेश्चन संख्या दो है, बिहारी सतसई की रचना कब की गई? दोस्तों बिहारी सतसई की रचना किसने की और कब की गई? अच्छा बस कब की गई ये पूछा गया है। तो दोस्तों सोलह सौ बासठ ईस्वी में बिहारी सतसई की रचना की गई थी। चलते हैं क्वेश्चन संख्या तीन की ओर। क्वेश्चन संख्या तीन है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? जयदेव, भानुदत्त, बिहारी लाल या फिर केशवदास। दोस्तों गीत गोविंद के रचयिता सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जयदेव। चलते हैं क्वेश्चन संख्या चार की ओर। क्वेश्चन संख्या चार है, कृष्ण और राधा एक मंडप में चित्र के रचयिता कौन है? निहाल चंद, केशवदास, सावंत सिंह या फिर भानुदत्ता। दोस्तों इसका आंसर भी सही होगा आपका option number A Nihal Chand. Nihal Chand ने ही किशनगढ़ शैली में कृष्ण और राधा एक मंडप में इस चित्र की रचना की थी। चलते हैं क्वेश्चन संख्या पाँच की ओर। क्वेश्चन संख्या पाँच है, किस शैली के चित्रकारों को उस्ताद के नाम से जाना जाता है? दोस्तों बीकानेर चित्रशैली के चित्रकारों को उस्ताद के नाम से जाना जाता है। बीकानेर चित्रशैली वही चित्रशैली जिसकी संस्थापना उस्ताद अली रजा को दिया जाता है, बीकानेर चित्रशैली की शुरुआत का श्रेय। चलते हैं क्वेश्चन संख्या छः की ओर। क्वेश्चन संख्या छः है, रामायण का युद्ध कांड के चित्रकार कौन है? रामायण के युद्ध कांड के चित्रकार कौन है? Option A Nihal Chand, option B Sahabuddin, option C Ruknuddin और ऑप्शन डी उस्ताद अली राजा। दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी साहबुद्दीन। थोड़ा सा आप सह सलगम की जगह स जो स्लेट वाला होगा वो यहाँ पर आएगा। चलते हैं क्वेश्चन संख्या सात की ओर। प्रश्न संख्या सात है, पिछवाई कला निम्न में से क्या है? कपड़े पर किया गया चित्रण या फिर मूर्ति कला या फिर जोधपुर की चित्रकला, जोधपुर में चित्रकला के लिए स्थापित की गई कार्यशाला। तो दोस्तों इसका आंसर सही होगा नाथ द्वारा में कपड़े पर जो चित्रण कार्य किया जाता है उसे पिछवाई, पिछवाई कला के नाम से जाना जाता है, यानी कि कपड़े पर किया गया चित्रण को क्या कहा जाता है? पिछवाई कला कहा जाता है। चलते हैं क्वेश्चन संख्या आठ में। शिकार दृश्यों का सर्वाधिक चित्रांकन किस शैली में हुआ? तो आपको सीधा सा आंसर आ रहा होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए, कोटा चित्र शैली में सर्वाधिक शिकार दृश्यों का चित्रांकन हुआ। चलते हैं क्वेश्चन संख्या नौ में। आमेर से जयपुर अपनी राजधानी स्थानांतरित करने वाला शासक था। Option A Pratap Singh, option B Man Singh, option C Sawai Jai Singh, option D Jagmal. तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सवाई जय सिंह। चलते हैं क्वेश्चन संख्या दस की ओर। क्वेश्चन संख्या दस पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर ये जो क्वेश्चन है ऑप्शनल, ये आपने अपने जहन में उतार लिए, अपने दिमाग में उतार लिए और पूरी तरीके से इन क्वेश्चंस को क्लियर कर लिया, तो दोस्तों 90 परसेंट चांसेज है कि आपके जितना जहाँ तक मैं जानता हूँ और जितना मैं समझता हूँ आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैंने सेलेक्ट किए हैं। चलते हैं क्वेश्चन संख्या दस पर। राजा अनिरुद्ध सिंह हाड़ा का चित्र किस चित्रकार ने बनाया था? दोस्तों option A Tulsiram, option B Nihal Chand, option C Ruknuddin या फिर ऑप्शन डी साहबदीन। तो दोस्तों सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए तुलसीराम। तुलसीराम हो गया दोस्तों, इसको तुलसीराम है। चलते हैं क्वेश्चन संख्या ग्यारह पर। क्वेश्चन संख्या ग्यारह है, राम चित्रकूट में अपने परिवार के सदस्यों से मिलते हैं। इस चित्र को बनाने वाला चित्रकार कौन था? गुमान, तुलसीराम, साहबुद्दीन या अली राजा। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा गुमान। गुमान चित्रकार गुमान ने राम चित्रकूट में अपने परिवार के सदस्यों से मिलते हुए इस प्रकार के चित्र का रचना की। चलते हैं क्वेश्चन संख्या आगे वाले पे। कौन सा क्वेश्चन होगा? क्वेश्चन संख्या बारह पे। क्वेश्चन संख्या बारह है, पाली में रागमाला का चित्रण किसके द्वारा किया गया? दोस्तों ये मारवाड़ चित्र शैली में पाली में जो रागमाला का चित्रण हुआ वो वीर जी के द्वारा किया गया था। रागमाला का चित्रण वीर जी के द्वारा। चलते हैं आगे क्वेश्चन संख्या बारह में, बनी ठेणी किस शैली का चित्र है? दोस्तों सीधा सा आंसर है किशनगढ़ चित्र शैली का बनाने वाला चित्रकार कौन था? निहाल चंद था। किसके संरक्षण में निहाल चंद ने कार्य किया? राजा सामंत सिंह के संरक्षण में इन्होंने कार्य किया था। चलते हैं क्वेश्चन संख्या तेरह पर, मालवा शैली के चित्रों को कहाँ खोजा गया? Option A Mandla, option B Datia, option C Mahal और ऑप्शन डी बीकानेर। तो दोस्तों सही आंसर है मालवा शैली के चित्र को दतिया महलों से खोजा गया था, दतिया महलों से। चलते हैं क्वेश्चन संख्या चौदह पर, रसमंजरी ग्रंथ में कौन सी अवस्था की व्याख्या की गई है? रसमंजरी ग्रंथ में प्रौढ़ अवस्था की व्याख्या की गई है या फिर बाल अवस्था की या फिर तरुण या फिर तीनों अवस्थाओं की? तो दोस्तों सही आंसर होगा तीनों अवस्थाओं की जो व्याख्या है वो रसमंजरी ग्रंथ में की गई है। चलते हैं क्वेश्चन संख्या पंद्रह पर, रसिक प्रिया, रसिक प्रिया किस भाषा में लिखा गया है? रसिक प्रिया जो ग्रंथ है वो हिंदी भाषा में लिखा गया है या फिर ब्रिज भाषा में या फिर शेखावाटी या फिर संस्कृत भाषा में? तो दोस्तों सही जो आंसर होगा वो होगा ब्रज भाषा। ब्रिज दोस्तों थोड़ा सा गलत हो गया है, ब्रज भाषा में इसको लिखा गया था रसिक प्रिय ग्रंथ को। चलते हैं क्वेश्चन संख्या 16 की ओर। मारवाड़ शैली की उपशैली कौन सी है? जोधपुर है, बीकानेर या किशनगढ़ या फिर तीनों ही? तो दोस्तों मारवाड़ चित्र शैली की उपशैली में जोधपुर भी आता है, बीकानेर भी आता है, किशनगढ़ भी आता है, यानी कि आंसर सही होगा डी, उपरोक्त सभी। चलते हैं क्वेश्चन संख्या 17 पर। बारहमासा चित्र किस ग्रंथ से संबंधित है? कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रसमंजरी या फिर गीत गोविंद? दोस्तों कवि प्रिया जो ग्रंथ है उसका दसवां अध्याय बारहमासा चित्र से संबंधित है, जिसमें वर्ष के 12 महीनों का चित्रण किया गया है। तो इसका आंसर सही होगा ऑप्शन ए, केशवदास, केशवदास द्वारा रचित कवि प्रिया ग्रंथ का दसवां चित्र या दसवां अध्याय बारहमासा है, तो ये कवि प्रिया ग्रंथ से संबंधित है। चलते हैं क्वेश्चन संख्या 18 पर। चावंड में रागमाला की रचना कब हुई? चावंड में रागमाला की रचना कब हुई? तो दोस्तों चावंड में रागमाला की रचना हुई थी 1605 में, यानी कि आंसर सही होगा आपका ऑप्शन नंबर ए 1605 ईस्वी में। चलते हैं क्वेश्चन संख्या 19 पे। राग मेघ किस शैली का चित्र है? राग मेघ दोस्तों ये मालवा चित्र शैली का चित्र है या फिर बीकानेर, जोधपुर या फिर जयपुर? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मालवा चित्र शैली का जो प्रमुख चित्र है वो राग मेघ है। चलते हैं क्वेश्चन संख्या 20 पर। जयपुर शैली की चित्रकला का उद्भव कहाँ हुआ, कहाँ से माना जाता है? जैसलमेर, बाड़मेर, आमेर या फिर नागौर? तो दोस्तों सीधा आंसर है, आपके जहन में सीधा सा आ रहा होगा कि जयपुरी चित्र जो चित्रकला है उसका विकास या उसका उद्भव आमेर चित्रकला से प्रारंभ हुआ। तो दोस्तों ये आपका बीसवां क्वेश्चन कंप्लीट है। I hope ये क्वेश्चन जो है आप इनको नोट डाउन करोगे और इसमें से लगभग 80% क्वेश्चन आपने क्लियर भी किए होंगे। तो आप इनको नोट डाउन करना, एक बार इसका रिवाइज करना और जैसे ही कंप्लीट होते हैं तो समझ लीजिए कि आपके ऑप्शनल क्वेश्चन का लगभग फर्स्ट चैप्टर का काम कंप्लीट हो चुका है। ओके दोस्तों, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Okay, thank you so much.